टॉप क्लास परफॉर्मेंस के बाद जिस तरह से यंग इंडियन टीम ने परफॉर्मेंस किया ऑस्ट्रेलिया में और तैंतीस साल बाद जिस तरह ब्रिस्बेन में हराया ऑस्ट्रेलिया को और दोबारा से रिटेन किया गावस्कर बॉर्डर सीरीज को, उसके बाद अब ये सवाल उठने लाजमी हो गए हैं कि क्या विराट कोहली अब इंडियन टीम के कप्तान बने रहेंगे। अब उनकी जगह क्यों नहीं ऑस्ट्रेलिया में सुपर परफॉर्मेंस देने वाले अजिंक्य रहाणे के साथ कंटिन्यू किया जाए। हालांकि दोस्तों, मेरी अभी कुछ देर पहले ही जो बी सी सी आई के टॉप सिलेक्टर्स हैं उनमें से एक से मेरी बातचीत हुई है और उस, उस, उस सोर्स ने मुझे बताया है कि विराट कोहली को अभी फिलहाल इंग्लैंड सीरीज के लिए कप्तान बनाया जाएगा और उसके बाद जो I P L होगा और उसके बाद जो सीरीज आएगी उसमें जाके देखा जाएगा कि आगे क्या स्टेप लेना है। लेकिन इस टॉप सिलेक्टर का ये भी कहना था कि हमारी कोशिश ये है कि जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है जो इस साल होने वाला है उस तक हम उस टूर्नामेंट तक हम कंटिन्यू करें विराट कोहली के साथ। लेकिन सबको ये बात पता है बी सी सी आई में कि अब ज़्यादा लोग विराट कोहली को पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि जो टीम मैनेजमेंट में है कि बात मैं करूं और जितने भी टॉप प्लेयर्स होते हैं और जितने भी सीनियर प्लेयर्स होते हैं, विराट कोहली की उनके साथ पटती नहीं है। विराट कोहली एक बहुत ज़्यादा एक डोमिनेटिंग कप्तान है, वो किसी की सुनते नहीं है। और ये बात मैं अपने सोर्सेस से बता रहा हूँ कि जिस तरह रोहित शर्मा है उनके साथ नाखुश रहते हैं, जिस तरह अश्विन के साथ उनका एक तरह से एक तरह से उनकी लड़ाई चलती रहती है और ड्रेसिंग रूम बिल्कुल भी अच्छा माहौल नहीं होता। लेकिन जब से विराट कोहली एडिलेड टेस्ट के बाद वापस गए थे, बिल्कुल माहौल टीम का बदल गया था। रहाणे एक बहुत ही शांत कैप्टन थे और उन्होंने पूरी टीम को अपने साथ लेकर चले हैं। एक बड़ी यंग टीम थी, किसी ने उनको चांस नहीं दिया था, लेकिन मेलबर्न में रहाणे सेकंड टेस्ट में खुद उन्होंने हंड्रेड लगाया और टीम को एक राह दिखाई थी और टीम में एक एक अच्छी से एक एकजुट होकर टीम खेल रही है। अब यहीं से बी सी सी आई को एक एक लगने लगा है कि क्यों ना अब विराट कोहली के साथ छह साल हो गए हैं और विराट कोहली ने इन छह सालों में टेस्ट में उनका परफॉर्मेंस भले ही एक ऐसे कैप्टन अच्छा रहा हो, लेकिन टी ट्वेंटी और वनडे की मैं बात करूं तो उनकी परफॉर्मेंस एज ए कैप्टन उतनी अच्छी नहीं रही है। तो और विराट कोहली अब तक कोई भी आई सी सी का टूर्नामेंट जीत भी नहीं सके हैं। छह साल का बहुत लंबा एक पीरियड होता है। ऐसे में अब सिलेक्टर्स को लगने लगा है कि अब ज़्यादा वक्त विराट कोहली को ना दिया जाए। अगर विराट कोहली ने एज ए कैप्टन अपना परफॉर्मेंस अगले कमिंग मंथ्स में अच्छा नहीं किया तो अब ऐसे में अब उनके पास चॉइसेस काफ़ी हैं। खासकर टेस्ट की मैं बात करूँ तो रहाणे रहाणे को जो सिलेक्टर्स हैं वो एज ए फ्यूचर कैप्टन देख रहे हैं। वहीं रोहित शर्मा भी जो हैं एक शानदार कैप्टन साबित हुए हैं I P L में मुंबई इंडियंस के लिए। तो कुछ सिलेक्टर्स की ये लगता है पांच में से दो सिलेक्टर वो ये फेवर करते हैं कि रोहित शर्मा को अब अब टीम इंडिया का कैप्टन बना दिया जाए in T twenty and in O D Is. तो मुझे लगता है कि और सिलेक्टर्स की भी बात मैं कहूँ तो विराट कोहली की जो पोजीशन है वो काफ़ी ज़्यादा वीक हो चुकी है। वहीं एक चीज़ और भी मुझे एक बी सी सी आई के सोर्स ने बोला कि विराट कोहली फिटनेस की बात करते हैं, जिम की ज़्यादा बात करते हैं, वो स्किल में इतना विश्वास नहीं रखते। लेकिन जो बाकी सीनियर्स हैं वो चाहते हैं कि टीम में जो जो स्किल है जो प्लेयर्स के, उनको भी एक तरजीह दी जाए, सिर्फ फिटनेस के बिना पर टीम का सिलेक्शन ना हुआ करे। और काफ़ी ज़्यादा विराट कोहली को लेकर टीम एकजुट नहीं है, एक सहमत नहीं रहती, उनके जो आइडियाज़ होते हैं और जो रिजल्ट हैं वो भी आपके सामने दिखाई दे रहे हैं। और एक का तो सोर्स का तो यहाँ तक कहना था कि बी सी सी आई खुश नहीं था कि जिस तरह विराट कोहली ने इतने इंपॉर्टेंट टूर के लिए जब लेटर डाला था, एप्लीकेशन डाली थी कि उन्हें छुट्टी चाहिए, तो उनका यह भी कहना था कि आप अगर आप आप पहले ही काफ़ी लंबी छुट्टियों के बाद या कह सकते हैं कि लॉकडाउन में कोई भी टूर्नामेंट नहीं रहा तो तो आपने फैमिली को काफ़ी टाइम दिया था। और ठीक है कि आ, आ, आपके घर में एक बेबी आने वाला है, आपकी वाइफ प्रेग्नेंट है, लेकिन बाकी प्लेयर्स का क्या? बाकी प्लेयर्स के मोहम्मद सिराज के एग्जाम्पल दिया गया कि मोहम्मद सिराज के फादर एक्सपायर हो, हो गए, वो नहीं गए, उन्होंने कहा नहीं मैं टीम के साथ रहूंगा। नटराजन की बात करूं, नटराजन एक नेट बॉलर बन के गए थे, लेकिन उनका भी घर में बेबी आया तो भी नटराजन इस टूर से बाहर नहीं गए थे। और ये दिखाता है कि टीम स्पिरिट कितनी अच्छी थी। वहीं विराट कोहली को लगता है कि अब उनकी जो फैमिली प्रायोरिटीज ज़्यादा हैं ओवर टीम इंडिया। और ये वही विराट कोहली हैं जो करीब पंद्रह साल पहले उनके फादर एक्सपायर हुए थे एक रणजी ट्रॉफी मैच के दौरान, तब भी वो नहीं गए थे और वो खेलते रहे थे। तो कहीं ना कहीं अब ये सब जो बातें चल रही हैं बी सी सी आई में, वो ये दिखाता है कि विराट कोहली के जो दिन हैं अब बहुत ज़्यादा ऐसा कैप्टन बचे नहीं है और जो उनकी बैटिंग में परफॉर्मेंस भी आ रही है वो लगातार नीचे होती जा रही है। पिछले एक साल से कोई, हालांकि बहुत ज़्यादा मैचेस नहीं हुए, लेकिन फिर भी उनके बल्ले से बहुत बड़े रन निकले नहीं है, कोई बड़ी सेंचुरी निकली नहीं है। तो कहीं ना कहीं अब ऐसा लग रहा है कि विराट कोहली के लिए जो अच्छे दिन उनके चल रहे थे और वो बहुत अच्छे दिन अब बहुत लंबे चलने वाले नहीं हैं।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि हर वीडियो सबसे पहले देख पाएं। आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।